हेलो एवरीवन, आज बात करेंगे Govind Jaiswal. जी वही Govind Jaiswal जो आईएएस हैं, 21 साल के उम्र में 48 रैंक लेके आए थे और आईएएस बन गए थे। ये वही Govind Jaiswal हैं जिनके पिता रिक्शा चलाते थे और ये वही Govind Jaiswal हैं जिन्होंने गरीबी में रह के एक समय खाना खाकर एग्जाम क्रैक किया। उसी Govind Jaiswal की बात करेंगे और आप जो देख के आ रहे हो ना, एज इट इज वही बात होगी। ये Govind Jaiswal आज तक फेमस हैं, इन पे मूवी भी आ गई है और आज भी जो स्टूडेंट यूपीएससी बीपीएससी की तैयारी करते हैं उनके लिए एक आदर्श है, होना भी चाहिए। इतने, अ, मुश्किलों से जूझते हुए इन्होंने तैयारी की और ये वही Govind Jaiswal है जिनके कारण हजारों स्टूडेंट के सपने भी टूट गए, इवन कैरियर बर्बाद हो गया, डिप्रेस हो गए। ये भी वही Govind Jaiswal है। और इन पे मूवी आई है, बहुत सारा reels बना है, तो जो बहुत मूवी और बहुत reels बनाना, तो मुझे लगा कि इस पे बात करना चाहिए। आँखों देखी बात करेंगे, आँखों देखी क्यों बात करेंगे उस पर भी बात करते हैं, क्योंकि कई बार जो हमारे सामने चीजें होती है ना वो एज इट इज नहीं होती है। आँखों देखी इसलिए बात करते हैं कि वो आँखों देखी बोलने वाला मैं ही हूँ और वो मेरे सीनियर रहे थे, जब तैयारी कर रहे थे उस समय हमारे सीनियर थे वो, और मैं ही बताऊंगा वो बात। और Govind Jaiswal से हमारी मुलाकात हुई है कई बार, आ, अभी बहुत लंबे समय से हम नहीं जानते एक दूसरे को, लेकिन एक टाइम था जब हम लोग की मुलाकात हुई थी। ठीक है, अब सुनिए अच्छे से। सवाल है कि Govind Jaiswal के, के साथ जो कॉमन चीज है जिससे स्टूडेंट रिलेट करते हैं खुद को, उसमें पहला देखिए, पहला है गरीबी। तो जो Govind Jaiswal गरीब हैं, बहुत सारे स्टूडेंट गरीब हो सकते हैं। दूसरा जो रिलेट होता है उनके पिता रिक्शा वाले हैं, तो रिक्शा वाले हैं यानी पिता गरीब हैं। किसी के पिता दुकान चलाते होंगे, किसी के पिता मजदूरी करते होंगे, किसी के पिता बोझ उठाते होंगे, किसी के पिता किसान होंगे, इक्वल हो गया। और तीसरा है कि एक टाइम खा के वो आदमी पढ़ लिया, यानी कितनी गरीबी में वो पढ़ लिया। और जैसे ही Govind Jaiswal क्वालिफाई किए, उनके इंटरव्यूज आने लगे। इस आधार पे कई सारे हमारे स्टूडेंट, कई सारे हमारे जो समय के छात्र थे, और आज भी उस आधार पे सपने देखना शुरू कर दिए, जिसमें हजारों लोगों के सपने पूरे नहीं हुए, राइट, सपने पूरे नहीं हुए। अब यहां पर दिक्कत पता है क्या हुई? दिक्कत ये हुई, और आज भी ये हो रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूं, आज भी जब इंटरव्यू आता है तो कभी इंटरव्यू आ गया कि मैंने सेल्फ स्टडी से पास किया, मैंने फलाने दिक्कतों के अंदर पास किया, मैंने ये किया वो किया, और उसके साथ तुरंत हम रिलेट करते हैं और तुरंत लगता है कि अरे ये सारी परिस्थिति तो हमारे साथ है, क्योंकि हम क्या करते हैं, आर्थिक समानता स्थापित कर देते हैं और इकोनॉमिकली हम उसके बराबर हो गए। हम भी गरीब, Govind Jaiswal भी गरीब, हम भी गरीब, अभी वाला जो नया टॉपर बना है वो भी गरीब, तो हम गरीब और ये गरीब, तो हमारा एग्जाम निकल जाएगा। यानी गरीबी, गरीब होना एग्जाम निकालना बराबर है, राइट। लेकिन <clears throat> इसलिए मैं कहता हूं कि जो इंटरव्यू आता है ना सिलेक्टेड का और ऐसे, तो उन लोगों के कारण बहुत सारे लोग का जो कैरियर है वो बर्बाद हो जाता है। वो कहीं और जा रहे होते हैं, लेकिन उनको लगता है अच्छा ये गरीब हम गरीब इक्वल। लेकिन उनका जो जिस जॉब की तैयारी कर रहे थे, जिस परिस्थिति में थे, उसको लेकर उनकी भावन, भावनात्मक समझ या उनका जो भावनात्मक अप्रोच था, उसको लेके जो उनका समर्पण था, उसको लेकर जो उनकी स्ट्रैटेजी थी, जो पैशन था, उससे रिलेट नहीं करते, उससे रिलेट नहीं करते। समझिए इस बात को, हम रिलेट करते हैं उनकी गरीबी से, हम रिलेट करते हैं कि उनके पिता भी गरीब थे, यानी फैमिली बैकग्राउंड भी गरीब था, बहुत गरीबी में पढ़ाई की, इतना ही रिलेशन है। कोचिंग नहीं लिया उन्होंने, ये भी एक है, ठीक है, कोचिंग नहीं लिया, आईएएस बन गए, कब? 21 के एज में, रैंक 48। हम क्यों नहीं, हम भी कर सकते हैं क्योंकि हम गरीब हैं। लेकिन शायद आपने ध्यान ये नहीं दिया, ये ध्यान आपने नहीं दिया कि वो अगर गरीब हैं, गरीब हैं, मैंने यहां पे लिखा है, आपके पास आ रहा होगा, तो दिल्ली क्यों गए? वो अगर गरीब हैं तो दिल्ली क्यों गए? उनके पिता यदि रिक्शा चलाते थे तो वो वहीं रहकर मेहनत क्यों नहीं की और अपने पिता को सपोर्ट क्यों नहीं किए? तीसरा और भी चीज सुना होगा आपने कि एक टाइम खाना खाते थे, कुछ बच्चों को ट्यूशन पढ़ाते थे, लेकिन एक टाइम खाना खाते थे, पैसे इतने कम हो गए थे, जबकि घर वाले भी पैसे भेजते थे, घर वाले पैसे भेजते थे, उनके पिता को पैर में घाव हो जाता था तब भी वो रिक्शा चलाते थे क्योंकि बेटा पढ़ रहा था, तो उनको भी पैसे जरूर भेजते थे वो, और अपने भी खुद पढ़ाते थे, ठीक है। तो उसके कारण उनका काम चल जाता था। एक कभी ऐसी स्थिति भी आ गई, कई बार एग्जाम के कारण नहीं पढ़ा रहे होंगे तो एक टाइम खाना पड़ गया, तो एक टाइम खाना पड़ गया तो वो पार्ट टाइम जॉब करके क्यों नहीं पढ़ रहे थे? सवाल तो ये भी उठेगा ना कि इतना सेक्रीफाइस करने की क्या जरूरत थी? ये सवाल आपके दिमाग में पक्का नहीं आया होगा, गारंटी है, लिख के रख लो, क्योंकि आप चाहते ही नहीं है कि अपनी कमी को हम बाहर निकालें। समझ में आ रहा है? अच्छे से सुनिए, आंखें खुल जाएंगी और दिमाग भी खुल जाएगा। जो reels और रियल के बीच में डिफरेंस होता है, और वो पढ़ाई कैसे करते थे, पढ़ाई कहां किया और उनको किसका सपोर्ट मिला, उनके अंदर उस एग्जाम को लेकर कितना पैशन था, इसको भी देखना पड़ेगा ना। अब एक एक करके आते, बहुत गरीब थे तो जहां थे वहीं पे पढ़ते, इलाहाबाद बगल में था, सस्ता रूम मिलता, वहां रूम लेके क्यों नहीं पढ़ा, वो दिल्ली क्यों चले गए?
हम परिस्थिति 2007 की बात कर रहे हैं। वो दिल्ली क्यों चले गए? वो दिल्ली इसलिए गए क्योंकि वहाँ पे बेस्ट मटेरियल मिलता है, वहाँ पे बहुत सारे कोचिंग हैं, अलग-अलग तरह के सपोर्ट मिल जाएँगे। अगर हम क्लास नहीं भी कर पाए तो डेमो क्लास भी अलग-अलग कर लेंगे, तो हमें एक अप्रोच मिलेगा, उस तरह के स्टूडेंट मिलेंगे, उस तरह का एक माहौल मिलेगा, उसकी जरूरत होती है ना। मैं कह रहा हूं पहले से चीजें बदल गई। अब ये आप छोटे जगह पे भी देख सकते हो। पहले इस तरह से इंटरनेट नहीं था, पहले इस तरह से सपोर्ट सिस्टम नहीं था, पहले इस तरह से आपके घर में पढ़ाने के लिए नहीं लोग आते थे ऑनलाइन माध्यम से। तो इनको ये बात पता था ना, ये इलाहाबाद में भी नहीं रुके, ये सीधा दिल्ली चले गए। उनको लगा इलाहाबाद में रुकेंगे तो वेस्टेज है, उतनी अच्छी मटेरियल, उतनी अच्छी क्वालिटी नहीं मिलेगी, हम सीधा दिल्ली चलते हैं। और ये कहाँ चले गए? दिल्ली। उतनी गरीबी में दिल्ली क्यों गए, इस पे ही बात करेंगे। दिल्ली में इसलिए पढ़े, उनको पता है घर पे पढ़ेंगे तो पांच साल लग जाएगा, हम वहाँ जाएँगे तो किसी न किसी टीचर का सपोर्ट मिलेगा, वो एनवायरमेंट मिलेगी, वो चीजें मिलेंगी, हम कर लेंगे। दूसरा जवाब कि उन्होंने अपने पिता की मदद क्यों नहीं की? अगर वो पिता की मदद करते तो चार साल पिता भी रिक्शा चलाते और चार साल वो भी ऑटो चला रहे होते, हो सकता है उसके बाद क्वालिफाई करते। लेकिन पिता को चार साल ऑटो चलाना पड़ता और चार चार साल उनको भी चलाना पड़ता, चार साल उनको भी चलाना पड़ता। इससे बेहतर उन्होंने सोचा क्यों ना एक बार फोकस कर दे, एक साल फोकस करते और एग्जाम क्रैक करते हैं, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन पढ़ेंगे, कहीं कुछ नहीं करेंगे और एग्जाम क्रैक करेंगे। और तीसरा, पार्ट टाइम जॉब क्यों नहीं की? जबकि उनको पता था उनके पिता अचार रोटी खा रहे हैं, पानी, चावल, नमक और तेल खा रहे हैं सब, समझ में आ रहा है? तब भी उन्होंने क्यों हिम्मत नहीं आ रहा। वो इमोशनली, मतलब आप सोचो कि इमोशनली कितना आदमी मजबूत है, कितना उसके स्ट्रेटजिकल मजबूती है उनके अंदर, कि उन्होंने खुद सोचा कि चलो ठीक है, मन मार लिया। दुख तो हुआ होगा पिता का, कितना दुख हुआ होगा पिता का, आप सोचो। लेकिन उन्होंने मन मार लिया, बोला नहीं और छह महीने हैं, अभी पढ़ेंगे, अभी कहीं कंसंट्रेशन को हमको टूटने नहीं देना है। ये सब वो परिस्थितियाँ हैं जो कमजोर करती, हमें कमजोर नहीं होना है। और उन्होंने अपने को पेशेंस रखते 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 और उन्होंने तैयारी कंटिन्यू रखा, रखते रखते क्रैक कर लिया। अगर पार्ट टाइम जॉब कर रहे होते इस लालच में कि वो घर घर वाले का भी कुछ भला हो जाएगा और हमारा भी, हो सकता था लंबा खिंच जाता, क्योंकि उस समय ये परिस्थिति नहीं थी, इतना आसान जॉब नहीं था, जाना पड़ता आना पड़ता, एक टाइम कंज्यूम होता। सोचो, तो ये उनकी स्ट्रैटेजी थी ना। आप जब ये दिल्ली गए तो पढ़ाई कहाँ से किया, तो अब इसको लेकर उनका पहले का इंटरव्यू आप देख लीजिएगा, क्योंकि वो उनका पर्सनल इंटरव्यू है, आप देख लेना। बट इतना कंफर्म रहिए कि उनको टीचर्स के सपोर्ट मिले थे। अगर आप reels की दुनिया में हैं तो Govind Jaiswal के पहले के इंटरव्यू आप देखना, आपको समझ में आएगा कि टीचर्स के सपोर्ट कैसे मिले थे। समझ में आ रहा है? तो उनको आसपास ऐसे टीचर हैं जो वेल नोन आज के डेट में भी हैं, वो उनका सपोर्ट लिए थे और वो टीचर्स ने काफी खुलकर उनको सपोर्ट किया था। आप सोचिए, क्योंकि ये आँखों देखी बात कर रहे हैं, मैं उस समय वहाँ था, ठीक है। तो खुल के सपोर्ट किया था, तो टीचर्स का सपोर्ट उनको मिला था। ये गलतफहमी मत रही है कि ना उन्होंने लिया नहीं और उनको मिला नहीं, ये दोनों चीजें हुई थी। तो reels एंड रियल की दुनिया में अंतर है, उस अंतर को आपको जानना पड़ेगा। मूवीज कुछ इंटरेस्ट के लिए भी बनाई जाती है, हिस्टोरिकल मूवी में कई फैक्ट्स बदल दिए जाते हैं, तो यहाँ तो एक व्यक्ति पे मूवी बनाए तो फैक्ट्स तो बदलेंगे ही। दूसरा, उनका समर्पण कैसा था, मतलब उनकी पढ़ाई के प्रति उनको पता था, पता है क्या, उनको पता था कि उनके पास समय ज्यादा नहीं है, उनको पता था कि उनको कम अटेम्प्ट में ही निकालना है, बहुत ज्यादा समय नहीं था, दिन रात पढ़ाई किया और पैसे कम थे रियली में। ये, ये मैं reels की दुनिया की बात नहीं कर रहा हूं, ये मैं उनके साथ बातचीत वाला बात कर रहा हूं, जो प्र-, जो हम लोग बात, बात किए थे उस बात की बात कर रहा हूं। उन्होंने बताया कि हमारे पास ऑलरेडी पैसे नहीं, बहुत पैसे नहीं थे, पैसे नहीं हुआ करते थे, अब तो नु-, पैसे नहीं होंगे तो नुक्कड़ पे बैठ के चाय तो पी नहीं सकते, क्योंकि पैसे ही नहीं, क्योंकि आप, आप चार दिन आप किसी दोस्त का पियोगे तो दो दिन आपको भी तो पिलाना होगा, और आप नहीं पिलाओगे तो दोस्त आपको लेके ही नहीं जाएगा। तो कोई उस तरह से दोस्त बनता नहीं था। एक और उनके दोस्त थे जो उसी तरह के कमाल के इंसान, गोविंद, वो भी, वो भी क्वालिफाई किए, बट उनको प्रॉपर आईएएस नहीं मिला, एलाइड सर्विस मिला। तो वो कमाल का इंसान, मतलब वो भी उतनी ही गरीबी से गुजरा हुआ इंसान, कभी कहानी मैंने उनका बताया होगा, और मस्त मौला इंसान, एकदम बिंदास, गरीब है तो है, कोई बात नहीं, एक छोटा सा रूम ले लिया, आराम से वहीं पे रहा करते थे और मस्त वो पढ़ाई करते थे और बहुत सारा चीज़ शेयर किया था। खैर, तो उनका भी सिलेक्शन हो गया था उस साल। तो उस साल सिलेक्शन जब हुआ तो मतलब रैंक एलाइड मिला। खैर, Govind Jaiswal, तो डेडिकेशन किस तरह का था कि दिन रात पढ़ना है, आँख खुल गई पढ़ना है, आँख किसी गलत किसी कारण से खुल गया, अगर नींद में है किसी कारण से झटका लग गया, खुल गया आँख, पढ़ना है, ठीक है, ठंड लग रही है, आँख खुल गया, पढ़ना है। समझ में आ रहा है? पढ़ाई इस तरह से किया था। क्या करते हो, क्या ऐसे करते हैं? अब जैसे ही Govind Jaiswal क्वालिफाई किए, सबने सपना देखना शुरू किया, और सिमिलरिटी किस बात की? आर्थिक। लेकिन उन्होंने कहां पढ़ाई की, कैसे पढ़ाई की, कैसे सपोर्ट मिला और उनको पढ़ाई के प्रति कितना पैशन था, इसको शायद आपने नहीं देखा। Pooja Kumari 41 rank, sdm, bpsc, उसके, उसके पास मात्र दो ही अटेम्प्ट थे। घर वालों के तरफ से प्रेशर था, दो अटेम्प्ट था कि क्वालिफाई करना है, क्वालिफाई कर गई क्योंकि पैशनेट होके पढ़ाई की। समझ में आ रहा है? तो Govind Jaiswal के पास करने के बाद हजारों स्टूडेंट सपने देखने लगे सिर्फ आर्थिक आधार पर सिमिलरिटी को लेकर, और उनका कैरियर डूब गया, आईएएस भी नहीं बने और कहीं के नहीं रहे।
और कुछ बच्चे जो सपने भी देखें, उनके बताए सजेशन पे चला भी, क्वालिफाई कर गए। तो आप में से अभी भी जो इंटरव्यू कुछ भी आता है, सिर्फ उस इंटरव्यू पे चिपक जाते हैं। उस इंटरव्यू के अंदर भी कई लाइन होते हैं जो आपके काम की होती है, बट आप उसको नहीं फॉलो करके, अरे इसने पहले अटेम्प्ट में निकाला, अच्छा इसका ऑप्शनल ये पेपर था, ऐसे सतही चीजों पे उलझ जाते हैं। उसने कहा कि हमने खूब रिवीजन की, आपने किया? उसने कहा हमने 10-10 घंटे डेली पढ़ाई की, आपने किया? या 5 घंटे हम कंटिन्यू पढ़ते थे चाहे आंधी तूफान क्यों ना आ जाए, आपने किया? नहीं किया ना। लेकिन आईएएस नहीं बने। उन्होंने बोला हम पर्टिकुलर चीजों को फॉलो करते थे, हम ऐसे वेबसाइट देखते थे, ये टीचर्स के साथ जाते थे। आप क्या, आप गए, आपके पास प्रॉपर प्लान था? तो सिर्फ वो हो गया और उसका इंटरव्यू देख लिया, उसकी मूवीज देख ली, उनके reels देख ली, इससे हो जाता है? नहीं, और कभी नहीं होता है। ठीक है, इतना याद रखिएगा। तो Govind Jaiswal एक ऐसे शख्स हैं जो मिसाल है उसका, मतलब जो एपेक्स मेहनत का मिसाल है। मतलब आपने जो पुराने जमाने में सुना होगा कि 10-10 किलोमीटर जाके पढ़ाई करते थे और फिर भी आके पढ़ते रहते थे, वो मिसाल है Govind Jaiswal. सिंप्लिसिटी ऐसी जिसको आज तक कैरी किया है, मतलब अक्सर हाँ लोगों को बदलते देखा है। Govind Jaiswal वो शख्स है जो एग्जाम के टाइम में जो शख्स थे ना, वो, वो आज भी मतलब सिंप्लिसिटी वैसे ही कैरी कर रहे हैं। वो ड्रेस हो या वो बातचीत का तरीका हो या किसी के प्रति उनका व्यवहार हो, वो एज इट इज है, वो सिंप्लिसिटी है। Govind Jaiswal बनना है। Govind Jaiswal कैसे बन जाओगे? समझ में आ रहा है ना? Govind Jaiswal भी दिल्ली जाके पढ़े थे, यानी आप जहां से पढ़ रहे हो वहां से आपको बाहर का सपोर्ट लेना होगा। समझ में आ रहा है? तो ये उनकी स्ट्रैटेजी थी ना, आप बनाते हो ऐसा स्ट्रैटेजी। ध्यान रखिए, Govind Jaiswal सिर्फ बोलने से नहीं बनेगा कोई। Govind Jaiswal बनने के लिए Govind Jaiswal जैसा थोड़ा भी बनना पड़ेगा। अब Govind Jaiswal जैसा बहुत बनने की जरूरत नहीं है, उस समय की परिस्थिति अलग थी, अब थोड़ी अलग हो गई है। तो अब आप, अब आपके पास स्टडी मटेरियल, वहां तक पहुंच, ये सब आसान हो गया। पहले एक एक दो दो क्वेश्चन के लिए दस दस किताबें खंगालनी पड़ती थी, हर एक से एक एक पॉइंट निकालना पड़ता था। अब आपके पास बहुत रिफाइंड चीज है, अब कम मेहनत में आप बहुत अच्छा कर सकते हो। लेकिन जो फोकस और डेडिकेशन है वो उतना ही चाहिए जितना उनके अंदर था, उससे कम में काम नहीं चलेगा। उम्मीद करते हैं चीजें समझ में आ गई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में।